अस्सलाम वालेकुम, मैं आपकी अपनी वेट हीरा सईद। आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये इन्फेक्शन जो है बहुत सी कैट्स में देखने को मिलता है। आज हम बात करेंगे कि calcivirus का इन्फेक्शन जो है कैट में क्यों होता है, इसमें कैट कौन से साइन और सिम्टम शो करती है और किस तरह से आप इसका Treatment कर सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि कोई भी पॉइंट जो है वो मिस ना हो। सबसे पहले हम बात करते हैं कि calcivirus क्या है। calcivirus जो होता है ये बहुत ज़्यादा कॉन्टेजियस होता है, मतलब अगर आपकी एक कैट को हुआ है तो दूसरी कैट को भी हो सकता है। और इसमें क्या होता है कि कैट सेम वैसे ही साइन शो करती है जैसे उसको कैट फ्लू हो जाता है या ठंड लग जाती है। और इस वायरस के बहुत से स्ट्रेन्स हैं, कुछ स्ट्रेन्स जो हैं वो ह्यूमन के अंदर और दूसरे एनिमल के अंदर भी डिजीज़ कॉज करते हैं, लेकिन जो calcivirus है ये सिर्फ कैट के अंदर इन्फेक्शन कॉज करता है। और इसमें क्या होता है, कैट के अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट में उसके ओरल कैविटी के अंदर अल्सर बन जाते हैं। और नेक्स्ट हम बात करते हैं कि ये कैट में क्यों होता है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि ये बहुत ज़्यादा कॉन्टेजियस होता है, एक एनिमल से दूसरे एनिमल को लग जाता है। इसमें क्या होता है कि अगर आपके कैट की सिक्रीशन हो रही है, नेज़ल सिक्रीशन हो रही है, सलाइवा बहुत ज़्यादा निकल रहा है, आइस से सिक्रीशन हो रही है, और उसके अलावा एयर ड्रॉपलेट से भी ये इन्फेक्शन हो सकता है। और जब आप अपने कैट के बर्तन जो हैं वो शेयर करते हैं, मतलब अगर एक कैट बीमार है तो उसके बर्तन आप दूसरी कैट को देते हैं, उसमें फीड देते हैं उसको, तो उससे भी ये इन्फेक्शन हो जाता है। इसलिए जब आपकी कोई भी कैट बीमार हो तो उसको अलग रखें, उसके फीडिंग बाउल और वाटर बाउल जो है वो भी सेपरेट कर दें। और इसके अलावा जब आपकी कोई भी मदर कैट जो होती है, मतलब जो अपने बच्चों को फीडिंग करवा रही होती है, अगर उसको ये इन्फेक्शन हो जाता है तो उससे क्या आता है कि उसके किटन्स को भी ये इन्फेक्शन हो जाता है। और ये कैट के नोज़ से, उसके माउथ से और उसकी आई से एंटर होता है बॉडी के अंदर। और ये मोस्टली वहाँ पे होता है जहाँ पे बहुत ज़्यादा कैट्स होती हैं, जैसे कि कैटरीज हो गई, उसके अलावा कोई भी पेट शॉप होती है जहाँ पे क्लीनिंग का ख्याल नहीं रखा जाता, वहाँ पे ये इन्फेक्शन ज़्यादा होता है। और जो लोग अपनी कैट की वैक्सीनेशन नहीं करवाते उनमें भी ये इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा होता है। इसलिए कहा जाता है कि वैक्सीन जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके एनिमल के लिए। और वैक्सीनेशन का क्या काम होता है कि वो आपके एनिमल के अंदर इम्यूनिटी पैदा करता है किसी भी डिजीज़ से फ़ाइट करने के लिए। तो इसलिए अपने एनिमल को टाइम पे वैक्सीनेशन ज़रूर करवाएं ताकि वो किसी भी वायरल इन्फेक्शन से बच सके। और नेक्स्ट हम बात करते हैं किस तरह से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं, किस तरह से आप देख सकते हैं कि आपकी कैट को calcivirus का इन्फेक्शन हो रहा है। इसमें कैट कौन से साइन और सिम्टम शो करती है। इसमें क्या होता है कि कैट के नेज़ल सिक्रीशन होती हैं, आइज से सिक्रीशन होती हैं, उसका जो खाना पीना होता है वो आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल छोड़ देती है, उसका बॉडी वेट जो होता है वो भी कम होने लगता है। और उसके अलावा बहुत ज़्यादा कफिंग करती है, खांसी होती है उसको, स्नीजिंग करती है। और इसमें जो मोस्ट कॉमन लीजन देखा जाता है वो क्या है कि उसकी टंग के ऊपर जो है वो अल्सर बनते हैं, छोटे छोटे से लीजन्स बनने लग जाते हैं, जिसमें अपर पैलेट पे भी बन सकते हैं, उसके अलावा उसके गम्स पे भी जो हैं वो लीजन देखने को मिलते हैं।
और कैट जो होते हैं उसकी बहुत ज़्यादा सेलिवेशन हो रही होती है अल्सर की वजह से, और कैट को फीवर भी रहता है। ये तमाम साइन और सिम्टम जो हैं आपको किसी भी इन्फेक्टेड कैट में देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं किस तरह से आप इसका Treatment कर सकते हैं। इसमें कोई स्पेसिफिक Treatment नहीं होता वायरल इन्फेक्शन का, ये आप लोग भी जानते हैं। इसमें हम सपोर्टिव केयर करते हैं। हम अपनी कैट को एंटीबायोटिक देते हैं किसी भी सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन से बचने के लिए। इसमें डिफरेंट एंटीबायोटिक्स आती हैं, ऑक्सीडल इंजेक्शन भी लगा सकते हैं, उसके अलावा एनक्योर इंजेक्शन और टाइलोसिन का इंजेक्शन जो है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा हम सोमोजेल इस्तेमाल करते हैं क्योंकि कैट के मुंह में लियंस बन जाते हैं, उसके लिए आप सोमोजेल इस्तेमाल करते हैं। और कैट जो है वो अपना सांस ठीक से नहीं ले पा रही होती, उसके लिए आप उसको नेबुलाइज भी करते हैं। और साथ में कैट जो है वो खाना पीना छोड़ देती है तो वीक होने लगती है, उसके लिए फ्लूइड थेरेपी भी करनी पड़ सकती है। उसके साथ हम कैट को मल्टीविटामिन भी देते हैं और नील स्टेट ड्रॉप्स भी देते हैं। इससे क्या होता है कि कैट काफ़ी हद तक रिकवर होना शुरू हो जाती है आहिस्ता आहिस्ता, बट थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है क्योंकि वायरल इन्फेक्शन जब भी आता है इसमें कैट को रिकवर होने में थोड़ा टाइम लगता है। और इसके साथ ही अपनी कैट को सॉफ्ट फूड दें, उसमें आप उसको जेलीज दे सकते हैं, चिकन सूप बना के दे सकते हैं और सीरीलैक भी दे सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं किस तरह से आप अपनी कैट को इन तमाम डिजीज़ से बचा सकते हैं, जितनी भी वायरल डिजीज़ हैं। इसमें आपको क्या करना चाहिए, आपको अपनी कैट को टाइम पे वैक्सीनेट करना चाहिए और उनकी क्लीनिंग का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। और अगर कोई भी जो कैट है बीमार हो गई है तो उसको बाकी कैट से सेपरेट कर दें और उनको रोज़ाना जो है वो ताज़ा पानी रखें, उनके फीडिंग बाउल जो हैं उनकी क्लीनिंग का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। आज का जो हमारा टॉपिक था वो था calcivirus से रिलेटेड कि कैट के अंदर calcivirus infection क्यों होता है, किस तरह से आप अपनी कैट को बचा सकते हैं और किस तरह से आप उसका Treatment कर सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर मुझसे कोई भी क्वेश्चन करना हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, कमेंट करके भी पूछ सकते हैं, मैं आपको आंसर ज़रूर दूंगी इंशाल्लाह। और नए नए टॉपिक जो हैं वो भी सजेस्ट कर सकते हैं। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।